नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है Chartmojo के नए वीडियो में। आज के सेशन के अंदर वॉलेटिलिटी देखने मिली, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे लास्ट वीडियो में हम बोल रहे थे कि एक बार वॉलेटाइल वाला सेशन हो सकता है। यहाँ पे इंटरेस्टिंगली हमने एक गैप अप ओपनिंग दी एचडीएफसी बैंक के अंदर एक अच्छा खासा गैप अप था, मेजर कारण वहां से था, बैंक थोड़े स्ट्रॉन्ग परफॉर्म कर रहे थे। अभी दोस्तों यहाँ पे गैप अप ओपनिंग के बाद हम अगर छोटा टाइम फ्रेम देखें तो काफ़ी वॉलेटिलिटी बनी, वन वे सेलिंग भी देखने मिली। तो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ आपको लिए 15 मिनट का चार्ट, और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो ये सेल ऑफ देखने मिला गैप अप ओपनिंग के बाद काफ़ी you know one way था। और यहाँ पे जो नीचे के लेवल थे, ऐसा लग रहा था कि अगर 300 टूटेगा तो और फर्दर जा सकता है, तो नियर अबाउट 300 330 का ये जो गैप फिल वाला एरिया था, ये 330 जो आ रहा था उसके नीचे तो गया, लेकिन तुरंत फिर ये ऊपर आ गया, तो थोड़ा फॉल और बन सकता था। बट अभी करेंटली मार्केट के अंदर हम देख रहे हैं कि जो भी डिप मिल रही है उसमें बाइंग हो रही है। इस वजह से जो अब सेंटीमेंट है वो लग रहा है कि आज का दिन अगर निकाल लिया मार्केट ने एक्सपायरी वाले दिन, आ, तो आने वाले एक हफ्ता और अच्छा जाने की काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी बन रही है। अब दोस्तों बैंक निफ्टी की मैं बात करूंगा यहाँ पे निफ्टी के ऊपर लेवल्स देखने से पहले बैंक निफ्टी ने एक क्लियर हमें ब्रेकआउट देने की आज कोशिश की है। यहाँ पे गैप अप ओपनिंग के साथ डोजी कैंडल बनी है, मतलब आज गैप अप ओपनिंग हुई, सेंटीमेंट स्ट्रांग था बैंक्स के अंदर। यहाँ पे डोजी कैंडल इसलिए देखने मिल रही है क्योंकि ओवरऑल जो आज सेल ऑफ देखने मिला मार्केट के अंदर खुलते ही, उसका असर बैंक्स पे भी पड़ा। और पीएसयू बैंक्स आज अच्छा परफॉर्म करने के लिए प्राइवेट बैंक के अंदर एक तेजी थी, खासकर जो बैंक जो चल नहीं रहे थे, जैसे आरबीएल बैंक हो गया, Bandhan bank, AU small finance bank, ये सब पिटे हुए बैंक थे। अब इनमें रिकवरी देखने को मिली। अब अगर ये जो कैटेगरी ऑफ बैंक है, हम देखते हैं कि ये हमेशा लास्ट में चलते हैं, और अगर अब ये बैंक चल रहे हैं इसका मतलब काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी बनेगी कि हमें बैंक्स में ब्रेकआउट मिल जाए। अब बैंक निफ्टी के अंदर एक बड़ा ब्रेकआउट 48,650 के ऊपर मिलेगा, लेकिन यहाँ पे एग्रेसिव बन सकते हैं। आ, आज तो क्योंकि गैप अप हो गया, फोर्टी एट दो सौ का हमें लेवल लग रहा था, जब टूटेगा तो लेवल आने चाहिए, लेकिन सेल ऑफ के कारण बैंक निफ्टी के अंदर ज़्यादा मूव नहीं बन पाई। तो मेरे हिसाब से बैंक निफ्टी पे आ, निफ्टी के अगेंस्ट थोड़ा अब रुझान बेहतर बन सकता है, क्योंकि एचडीएफसी शायद कंट्रोल ले ले। अभी निफ्टी पे पहले लेवल देते हैं। निफ्टी की अगर हम आज की कैंडल फॉर्मेशन देखें तो विक तो काफ़ी लंबी बनी है, ठीक है, अभी ऐसा हैंगिंग मैन ही कैंडल है, लेकिन इसका जो कंफर्मेशन है काफ़ी नीचे आएगा, तो ये कैंडल देख के डरने की ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है फिलहाल। मेरे हिसाब से कल के सेशन में, फ्राइडे का जो सेशन है, 22,625 अगर लेवल निकलेगा तो हमें एक अच्छी अपसाइड मूव दिखेगी 22,800 तक की इन दी सेम सेशन, ठीक है। यहाँ पे एक मूव नजर आ रही है। सेकंड, बैंक निफ्टी की अभी down side, okay bank Nifty जाने से पहले डाउन साइड की अगर मैं बात करूं, अगर आज का लो टूटता है या बाईस तीन सौ अभी अगर ब्रीच हो जाएगा फ्राइडे, तो फिर एक डाउन साइड का व्यू ओपन हो जाएगा, लेकिन फिलहाल ऐसा चार्ट पे लग नहीं रहा। और बैंक्स की अगर हम बात करें जो थोड़ा रिलेटिवली आउट परफॉर्म कर रहा है निफ्टी के सामने, क्योंकि निफ्टी ऑलरेडी अपने ऑल टाइम हाई पे है, बैंक अभी कैचअप कर रहा है और लगभग कैचअप कर चुका है, तो यहाँ पे भी थोड़ा एग्रेसिव 48,300 के ऊपर अगर निकलता है तो यहाँ पे 48,700 और 49,000 एक ही सेशन में हम एक बार उम्मीद लगा सकते हैं। कल आरबीआई की भी अगर हम देखें तो रेट डिसीजन है और उसके अंदर जैसे न्यूज़ में हम देख रहे हैं कि उसमें जो अनुमान आ रहा है निकल के वो लगभग स्टेटस कोई है, मतलब कोई रेट में चेंजेस नहीं रहेंगे और आई थिंक मार्केट भी उसे फैक्टर करके चल ही रहा है। अभी यहाँ पे बैंक की तो बात हो गई जो कि थोड़ा हमारा बायस है बैंक में निफ्टी के अगेंस्ट, क्योंकि जो एच डी एफ सी ने लीडरशिप अभी दिखा रहा है मूव की वो काफ़ी अच्छी है। और सेकंड जो पिटे हुए बैंक थे, अगर हम बात करते हैं बंधन बैंक की, एयू बैंक की, उनके अंदर जो रुझान है वो देख के हमने आज एक बैंक वाला ही काउंटर निकाला है, हालांकि उसका ब्रेकआउट हुआ नहीं है तो उस पर फोकस करेंगे। अच्छा, बैंक में बढ़ने से पहले मैं एक बार मिड कैप निफ्टी का चार्ट दिखा दूं। यहाँ पे पचास हजार पे आज थोड़ा रेजिस्टेंस लगा, गैप अप खुलने के बाद यहाँ पे भी थोड़ी सेल ऑफ थी, बट यहाँ पे भी ऐसा लग रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा अगर कोई डिप आई हमें मिड कैप में तो कोई नॉर्मल सा रिट्रेसमेंट होके कोई पैटर्न बन के फिर एक मूव कंटिन्यू होनी चाहिए। अगर वो नहीं देखने मिलेगा तो वन वे मूव भी देखने मिल सकती है। डाउ की बात करते हैं, डाउ ने एक्चुअली ब्रेकडाउन नहीं दिया और डाउ ने एक रिवर्सल का या एक यहाँ पे आप बोल सकते हैं पुल बैक का अटेम्प्ट कर रहा है। अगर ये पुल बैक सक्सेसफुल हो जाता है तो काफ़ी एक अच्छी बात होगी, वापस से हमारे मार्केट एक नई हाई पकड़ लेंगे। अब जो हम इंडिकेटर की बात कर रहे थे कल, मैक्रो जो हम देख रहे थे, बॉन्ड यील्ड ब्रेकआउट कल दे रहा था, देते हुए दिखाई दिया था हमें। आज थोड़ा ये स्टेबल हुआ है, थोड़ा रिट्रेस कर रहा है। डॉलर इंडेक्स भी अच्छा खासा गिर गया है कल की जो जो कमेंट्री आ रही थी उसके बाद इसके अंदर फॉल देखी गई। अभी एज सच जो स्पेकुलेशन चलती है मार्केट के अंदर फिलहाल वो रेट कट के रिगार्डिंग ही है कि इस साल तीन रेट कट होंगे, इस साल you know चार रेट कट होंगे। सो, उस हिसाब से अभी भी लोगों का सेंटीमेंट बना हुआ है कि तीन रेट कट होने की चांसेस है और इस वजह से यहाँ पे एक फॉल देखने मिला। अब देखो दोस्तों, हम टेक्निकल स्टडी पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करते हैं।
मैं आपको अपडेट दे देता हूँ कि क्या you know इस रिगार्डिंग हो रहा है, लेकिन फोकस हमारा टेक्निकल साइड ही रहता है। बस यहाँ पे हम कॉशियस इसलिए थे, कल के सेशन मैंने कोई काउंटर इसलिए चूज नहीं किया था क्योंकि ये जो वीक मैक्रो थे इनकी वजह से ऐसा लग रहा था कि कोई ना कोई एक जगह you know retreat होगा। तो अभी ऐसा लग रहा है कि ये जो डॉलर इंडेक्स और बॉन्ड यील्ड है ये रिट्रीट हो रही है और डाउ जो है वो ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो दोनों में से एक ना एक कोई पीछे हटना ही था। अब डाउ अगर सक्सेसफुल ऊपर आज चले जाता है और अच्छी क्लोजिंग दे देता है तो काफ़ी एक you know bullish sentiment वाली बात होगी। ब्रेंट की अगर बात करूँ तो कल 90 का लेवल लगभग पहुंच गए थे, जैसे कि मैं बता रहा था यहाँ पे। अब यहाँ पे भी थोड़ा बहुत हॉल्ट देखने को मिल सकता है। इन द मीन टाइम आज के दिन एशियन पेंट के अंदर एक ब्रेकआउट था, हालांकि मैं यहाँ पे चार्ट नहीं दिखा रहा क्योंकि उसके अंदर एक छोटी बेस से ब्रेकआउट बना है। अब क्योंकि ब्रेंट की बात कर रहे तो मेरे को एशियन पेंट का ध्यान आया, आज के चार्ट पे एक था मूव। अभी हमारा जो फोकस है कल के सेशन के लिए वो है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। ये एक फॉलिंग वेज के अंदर ट्रेड कर रहा है। अब फॉलिंग वेज के साथ हमें और एक सिग्नल दिखाई देता है यहाँ पे एग्जॉशन गैप का। आप बोलोगे कहाँ है वो गैप, तो आपको यहाँ पे क्लियर दिखाई दे रहा है कि एक एग्जॉशन गैप बना, वो फिल हो गया और उसके बाद अभी एक अपमूव चालू है। 80.5 लेवल पे इस फॉलिंग वेज का ब्रेकआउट मिलेगा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक पे। अभी ये अगर ब्रेकआउट मिलता है तो हमें एक अपसाइड की यहाँ पे मूव जनरेट होते हुए दिखाई देगी और वो मूव कहाँ तक बन सकती है, 84.5 से लेके 85 के बीच में। तो लगभग एक 5% का प्ले यहाँ पे दिख रहा है क्योंकि बैंकिंग के अंदर काफ़ी एक अच्छी मूव बनी हुई है। कल एज सच हमने कोई काउंटर डिस्कस नहीं किया था, चार्ट स्टडी नहीं की थी, तो उसके ऊपर ऐसा कोई अपडेट नहीं है। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें, नए हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care, I will meet you in the next video.